हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक और नए प्लॉट का डिज़ाइन। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे प्लॉट और प्लॉट की डिटेल समझाता हूँ कि आपको इस प्लॉट में क्या क्या और किस तरह से डिज़ाइन करना है। तो दोस्तों, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो कि हमारे पास प्लॉट का साइज़ है बीस फीट बाई छत्तीस फीट, यानी कि बीस फीट तो प्लॉट की लेंथ है और छत्तीस फीट प्लॉट की विड्थ है। और दोस्तों, ये जो प्लॉट है वो south facing प्लॉट है और इस प्लॉट के एक साइड में रोड है, ठीक है, और बाकी तीनों साइड में पहले से ही घर बना हुआ है इस प्लॉट के, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स, ये जो प्लॉट है वो सात सौ बीस वर्ग फुट और 80 वर्ग गज का प्लॉट है, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी यहाँ पे रिक्वायरमेंट्स की बात करेंगे कि हमें कस्टमर के अकॉर्डिंग यहाँ पे इस प्लॉट में क्या-क्या किस तरह से डिजाइन करना है, ठीक है। तो दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले रिक्वायरमेंट आती है कि हमें इस प्लॉट को टू बी एच के डिजाइन करना है। टू बी एच के कैसे कैसे करना है देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सबसे पहले हमें इस प्लॉट में एक बेडरूम चाहिए जिसमें एक टॉयलेट अटैच होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद हमें एक और बेडरूम चाहिए, एक किचन चाहिए, एक लॉबी चाहिए, एक स्टेयरकेस चाहिए। स्टेयरकेस बेसिकली आउटर साइड में हमें डिजाइन करनी है, ठीक है। उसके बाद एक बाथरूम चाहिए और एक डब्ल्यू सी बी चाहिए, यानी कि एक लैट्रिन भी हमें इस प्लॉट में डिजाइन करनी है, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी मैं आपको इस प्लॉट का डिजाइन दिखाता हूं कि मैंने इस प्लॉट को इन रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग किस तरह से डिजाइन किया हुआ है। तो दोस्तों, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे इस 20 फीट बाई 36 फीट के प्लॉट का two B H K house plan customer की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग कुछ इस तरह से डिजाइन किया हुआ है, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी मैं आपको इस House plan को समझाता हूँ कि मैंने इसे किस तरह से डिजाइन किया हुआ है। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले इस घर के मेन एंट्री की बात करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो पाँच फुट चौड़ा मैंने गेट का साइज यूज किया हुआ है साउथ ईस्ट कॉर्नर में, ठीक है। इस घर से आप घर में एंट्री करते हो तो सबसे पहले यहाँ पे आपको मिलती है स्टेयरकेस। स्टेयरकेस की अब डायरेक्शन आप यहाँ पे देख सकते हो, ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मैंने स्टेयरकेस दी हुई है जो वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग बिल्कुल सही है, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स, आप स्टेयरकेस के साइज के बारे में बात करें तो देखिए तेरह फीट यहाँ से लेकर यहाँ तक स्टेयरकेस की लेंथ है और छः फीट तीन इंच यहाँ से लेकर यहाँ तक स्टेयरकेस की विड्थ है, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स, अगर यहाँ पे स्टेयरकेस की फ्लाइट विड्थ के साइज के बारे में बात करें तो तीन फीट की फ्लाइट विड्थ है और तीन फीट की ही लैंडिंग का साइज मैंने यहाँ पे यूज किया हुआ है, ठीक है। और राइजर का साइज साढ़े सात इंच लेंगे, ट्रेड का साइज हम दस इंच का यूज करेंगे, ठीक है। उसके बाद एक लैट्रिन भी मैंने बनाई हुई है इस स्टेयरकेस के नीचे, तीन फीट बाई चार फीट की लैट्रिन का साइज है और यहाँ पे इस लैट्रिन में वेंटिलेशन के लिए मैंने यहाँ पे एक वेंटिलेशन लगाया हुआ है, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स, आप आगे बढ़ते हो तो आप यहाँ पे देख सकते हो एक ढाई फुट चौड़ा छज्जा हम यहाँ पे यूज करेंगे, रूफ प्रोजेक्शन जिसे हम बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स, आप आगे बढ़ते हो घर में एंट्री के लिए तो आप देख सकते हो चार फुट चौड़ी एक गैलरी हमें मिलती है, ठीक है। इस गैलरी से आप आगे बढ़ते हो तो आपको यहाँ पे एक डोर मिलता है घर में मेन एंट्री के लिए, ठीक है। साढ़े तीन फुट चौड़े डोर का साइज मैंने यहाँ पे यूज़ किया हुआ है, ठीक है। इस डोर से आप घर में एंट्री करोगे तो सबसे पहले आपको यहाँ पे मिलता है बाथरूम। बाथरूम का साइज है साढ़े तीन फुट बाई छः फुट का, ठीक है। और यहाँ पे एक वेंटिलेशन लगाया हुआ है इस बाथरूम में रोशनी के लिए, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स, आप आगे बढ़ते हो तो आपको यहाँ पे मिलता है एक बेडरूम। इस बेडरूम का साइज यहाँ पे मैंने यूज़ किया हुआ है दस फुट तीन इंच बाई ग्यारह फुट का, बहुत ही अच्छा साइज है इस बेडरूम के लिए। और यहाँ पे एक विंडो लगाई हुई है मैंने इस बेडरूम में रोशनी के लिए, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स, आप इस बेडरूम से आगे बढ़ते हो तो आप यहाँ पे लॉबी में आ जाते हो। लॉबी का साइज है सात फुट साढ़े दस इंच बाई दस फुट साढ़े सात इंच। सात फुट साढ़े दस इंच यहाँ से लेके यहाँ तक है और दस फुट साढ़े सात इंच यहाँ से लेके यहाँ तक है। आप यहाँ पे भी डायमेंशन देख सकते हो, मैंने यहाँ पे सभी तरह की डायमेंशन मेंशन की हुई है, ठीक है।
उसके बाद फ्रेंड्स आप आगे बढ़ते हो तो आप किचन में आ जाते हो। किचन का साइज़ है यहाँ पे आठ फुट बाई पाँच फुट साढ़े सात इंच का, बहुत ही अच्छा साइज़ है किचन के लिए, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने एल शेप की किचन में स्लैब दी हुई है, दो फुट चौड़ी स्लैब का साइज़ है, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स अगर यहाँ पे किचन के वेंटिलेशन के बारे में बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हो एक ओटीएस मैंने यहाँ पे दिया हुआ है पाँच फुट बाई तीन फुट छः इंच का एक ओटीएस है। इस ओटीएस से इस बेडरूम को वेंटिलेशन मिलेगा और इस किचन को वेंटिलेशन मिलेगा, ठीक है। अगर बेडरूम के बारे में बात करें तो फ्रेंड्स आप यहाँ से किचन से होते हुए, लॉबी से होते हुए इस बेडरूम में जाते हो। बेडरूम का साइज़ है तेरह फुट साढ़े सात इंच बाई दस फुट छः इंच का, बहुत ही बड़ा साइज़ मैंने यहाँ पे यूज़ किया हुआ है इस बेडरूम के लिए, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स अगर इस बेडरूम के वेंटिलेशन के बारे में बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हो ओटीएस लगाया हुआ है। इस ओटीएस में मैंने डोर विंडो अटैच लगाया हुआ है। इस ओटीएस में आप इस डोर से जाते हो तो आपको यहाँ पे एक अटैच टॉयलेट भी मिलता है इस बेडरूम के लिए, ठीक है। और टॉयलेट का साइज़ है पाँच फुट बाई सात फुट का, बहुत ही बड़ा साइज़ मैंने यहाँ पे यूज़ किया हुआ है टॉयलेट का, ठीक है। और फ्रेंड्स ये आपका कमोड हो गया, ये वॉश बेसिन हो गया और ये आपका शावर हो गया, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स अभी यहाँ पे बात करेंगे इस House plan के डोर एंड विंडो के साइजेस के बारे में। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो एरिया चार्ट मैंने बनाया हुआ है। इस House plan में जहाँ पे आपको डी मिलेगा वहाँ पे डोर का साइज होगा साढ़े तीन फुट बाई साढ़े आठ फुट का। जैसे अगर डी की बात करें तो ये बेडरूम का डोर हो गया, ठीक, एक यहाँ पे मेन एंट्री के लिए डोर हो गया और यहाँ पे इस बेडरूम का डोर हो गया, ठीक है। उसके बाद टॉयलेट के लिए आपको यूज़ करना है डी वन, ढाई फुट बाई साढ़े आठ फुट का डोर का साइज यहाँ पे यूज़ करना है। क्यों यूज़ करना है साढ़े आठ फुट का? देखिए इसमें डेढ़ फुट का तो आपका वेंटिलेशन यूज़ किया जाएगा, क्योंकि इस टॉयलेट में मैंने कोई भी वेंटिलेशन लगाया नहीं हुआ है, सिर्फ डोर में ही हम वेंटिलेशन दे देंगे, ठीक है। और सात फीट की आपकी क्लियर हाइट होगी डोर की, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे डोर एंड अटैच विंडो के बारे में बात करें तो डोर का साइज होगा ढाई फुट बाई साढ़े आठ फुट का और विंडो का साइज होगा एक फुट बाई छः फुट की, ठीक है। और यहाँ पे अगर डब्लू के बारे में बात करें तो सवा चार फुट बाई छः फुट की विंडो का साइज होगा डब्लू के लिए। डब्लू कहाँ पे? इस बेडरूम की विंडो के लिए, ठीक है। और यहाँ पे किचन विंडो का साइज होगा तीन फुट बाई पाँच फुट का, जो ग्राउंड फ्लोर से साढ़े तीन फुट की हाइट पे लगेगी। बेडरूम की विंडो ढाई फुट की हाइट पे लगेगी। अगर वेंटिलेशन के साइज के बारे में बात करें तो ढाई फुट बाई डेढ़ फुट का वेंटिलेशन का साइज है, जो ग्राउंड फ्लोर से साढ़े सात फुट की हाइट पे लगाया जाएगा, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स अगर यहाँ पे कॉलम के साइज के बारे में बात करें तो जितने भी ये ब्लैक डॉट हैं ये सभी मैंने नौ इंचीज बाई नौ इंचीज के कॉलम का साइज यूज किया हुआ है, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स अगर इस House plan के कंस्ट्रक्शन कॉस्ट के बारे में बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हो अप्रोक्सीमेट नौ लाख से दस लाख के अंदर ये घर कंप्लीट बहुत ही अच्छे तरीके से डिजाइन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आई होप कि अभी आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे कि आपको इस 20 फीट बाई 36 फीट के प्लॉट का two B H K house plan customer की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग किस तरह से डिजाइन करना है, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.